हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rupam beauty parlour में। तो ये देखिए वीन्स वैक्स है, तो इसको हार्ड we, Venus wax बोलते हैं। तो इससे थोड़ा सा दर्द कम होता है। वैसे तो वैक्स कराने में थोड़ा दर्द होता ही है, पर इस वैक्स से दर्द आपको कम होगा, मतलब एक तरह से सोचिए कि नहीं के ही बराबर होगा, ज़्यादा पेन इससे नहीं होता है। तो इस तरीके से देखिए ये कुछ दिखेगा, इस तरह से छोटे छोटे दाने जैसे दिखेंगे। और ये कई तरीके के कलर में आते हैं, बहुत सारा कलर है इसका, और ये अलग अलग फ्लेवर में भी आते हैं। तो ये स्ट्रॉबेरी का फ्लेवर में है। तो इस तरीके से देखिए ये इसका हीटर है जिसमें अभी हमने जो है विंस को डाला है। तो इसमें इस तरीके से जिस पार्ट पे आपको वैक्स करना है एक अंदाज से, उस हिसाब से आप जो है हीटर में गर्म करिए। आप उतना ही हीटर में डालिए जितना कि आपका मतलब यूज हो जाए, बचे ना तो ज़्यादा ही अच्छा है। तो इस तरीके से देखिए हमें Upper lips करना है, तो Upper lips के हिसाब से हम इतना इसमें थोड़ा सा डाल दिए हैं। ये देखिए पिघल चुका है। और इस तरीके से देखिए एक हम लकड़ी का चम्मच लिए हैं जिससे हम चाट वगैरह खाते हैं, या तो आइसक्रीम स्टिक भी ले सकते हैं। तो क्योंकि जो है इसमें जब वैक्स लग जाएगा तो ये वैक्स छूटता नहीं है, तो उस उससे हमें फेंकना ही पड़ता है। तो इसलिए लकड़ी का स्टिक लें तो ज़्यादा अच्छा है, और उसी से हम इस पर इनके अपर लिप पे लगाएंगे। तो सबसे पहले हम कॉटन को गीला करेंगे, और क्योंकि हमारे फेस पे क्रीम लगी हुई होगी तो बाल अच्छे से नहीं हटते हैं, तो उसके लिए देखिए कॉटन को गीला करिए और इसे अच्छे से क्लीन कर दीजिए, जिससे कि हमारे फेस पे जो क्रीम लगी हुई हो वो हट जाए। और वैक्स को जो है डायरेक्शन को देखते हुए हमें लगाना है। तो सबसे पहले हमने देखिए इसको क्लीन कर लिया है। अब इस पर हम पाउडर को लगाएंगे। तो पाउडर हम पफ से भी लगा सकते हैं और अपने फिंगर से भी लगा सकते हैं। तो हम अपने फिंगर से ही लगाएंगे इस तरीके से। और इस वैक्स को इस वैक्स को जब हम उठाएंगे तो इस वैक्स में जो है इस तरीके से देखिए तार जैसे निकलेंगे, तो इससे कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि ये काफ़ी दूर से इसको हम लेके आ रहे हैं इसलिए इसमें तार दिख रहा है। तो आप लोग जब करिए तो थोड़ा पास में रख के करिए, तो इतने बड़े तार इसमें से नहीं निकलेंगे। वैसे इसमें से तार निकलता अगर तो काफ़ी दूर हम लेके जाते हैं तो इसमें से तार निकलता है इस तरीके जैसे अभी आप लोग को वीडियो में दिखा है। और हमें डायरेक्शन को देखते हुए इस तरीके से देखिए अपर लिप पे फैला देना है। और क्लाइंट से ये बोलिए कि वो ना बोले। ऐसे इनका देखिए अभी फ़ोन आ गया था अचानक, तो इन्होंने रिसीव कर लिया फ़ोन को। तो वैसे ये बोल के रखिए कि बोलना नहीं है। और डायरेक्शन को देखते हुए इस तरीके से हमें जो है लगा देना है। और इस वैक्स से बहुत ही कम पेन होता है, बिल्कुल समझिए नहीं के बराबर होगा।
जैसे धागे से तो काफ़ी दर्द होता है और दूसरे वैक्स से भी दर्द होता है, पर इससे थोड़ा सा उस उस दर्द से ये दर्द थोड़ा कम रहेगा। और फिर देखिए उधर के डायरेक्शन उधर के थे तो उस तरीके से लगाए हैं, इधर के डायरेक्शन देखते हुए देखिए इस तरीके से इस साइड के लगा रहे हैं। तो इसी तरीके से हमें डायरेक्शन को देखते हुए जो है वैक्स को फैलाना है और उसे डैप डैप कर लीजिए या ऐसे भी छोड़ दीजिए। जब वो थोड़ा ठंडा हो जाए तो इस पर स्ट्रिप नहीं लगती, इस तरह इसी को जब ये ठंडा हो जाए तो इसी को एक झटके से निकाल दीजिए। और जब हम इसे निकालेंगे तो जैसे देखिए इस तरीके से साइड से इसे किनारा बनाइए इस तरीके से, और अपने फिंगर से थोड़ा सा दबा दीजिए जिससे कि पेन ना हो, तो कस्टमर को दर्द नहीं होगा। और इस वैक्स से मतलब एक अच्छा ये है इसमें कि कितने भी हार्ड बाल क्यों ना हो, बहुत छोटे भी बाल कभी कभी नहीं निकलते हैं, तो इससे जो है सारे बाल निकल जाते हैं, हार्ड बाल भी निकल जाते हैं। तो इस वैक्स से हम अंडर आर्म्स भी अच्छे से कर सकते हैं, मतलब किसी भी पार्ट पे जहाँ पे हमारे हार्ड बाल हों तो हम हर जगह इसे कर सकते हैं। तो एक तरह से ये वैक्स बहुत अच्छा है और इसमें दर्द भी कम है। और फिर बाद में हम चेक कर लेंगे कि हमारे बाल कहीं पे छूटे नहीं हैं, अगर छूटे हैं तो फिर हम दोबारा फिर एक बार लगाएंगे, अगर नहीं छूटे हैं तो लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से देखिए इस बार हमने एक ही बार में सारा क्लीन कर दिया है। तो इसमें अगर मतलब ये जैसे हमने आपको बता दिया कितने भी हार्ड बाल क्यों ना हो, कितने छोटे बाल क्यों ना हो, तो सारे बाल इसमें अच्छे से एकदम क्लीन हो जाता है, अच्छे से निकल जाते हैं। तो ये हमारा वैक्स हो चुका है। और फिर हम कॉटन को गीला करेंगे और अच्छे से Upper lips को इसे साफ़ करेंगे ताकि वैक्स कहीं भी लगा हुआ ना हो। वैसे तो ये लगा हुआ नहीं होता क्योंकि ये एकदम अच्छे से छोड़ देता है, अच्छे से साफ़ हो जाता है। और क्लीन करने के बाद फिर इस पे जो है एस्ट्रिजेंट को लगा लीजिए, क्रीम को लगा लीजिए इस तरीके से, क्योंकि इस टाइम ठंडियों का दिन है तो क्रीम ज़रूरी है। पर किसी किसी के अपर लिप होने के बाद छोटे छोटे दाने आ जाते हैं तो उसमें घबराने की कोई बात नहीं है, वो थोड़ी देर के बाद फिर ठीक हो जाता है। तो उस पर आप एस्ट्रिजेंट को लगाइए और ऐसे तो एस्ट्रिजेंट भी लगा दीजिए, और लास्ट में जैसे इस टाइम ठंडियों का दिन है तो उसके ऊपर से आप क्रीम भी लगा सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो चुका है इनका अपर लिप कंप्लीट।